अस्सलाम वालेकुम Kitchen with Rehana में आपका इस्तकबाल है। आइए आज हम आपको आल halwa Paratha बनाना बताते हैं, जो खाने में बहुत मज़े का और बहुत आसानी से बन जाता है, बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट आता है। जिसके लिए देखिए हमने ये दो कप मैदा लिया है और इसको हमने अच्छे से छान लिया है और इसमें डालेंगे हम नमक। नमक बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ हमें थोड़ा ही इसमें नमक डालना है ज़रूरत के हिसाब से। और दो स्पून डालेंगे हम इसमें देसी घी। ये देखिए दो स्पून हमने इसमें देसी घी डाला है और इसको डालने के बाद अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लें इसको खूब। आटा, नमक, घी सब एक से मिक्स हो जाने चाहिए। और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने तैयार कर लिया है और इसको रेस्ट के लिए रख देते हैं एक तरफ। अब बनाते हैं हम हलवा, जिसके लिए हमने एक कप देखिए सूजी ली है, ये थोड़ी मोटी वाली सूजी है और हमने ये एक कप से थोड़ी कम शुगर ली है और थोड़ी टूटी फ्रूटी और ये चारों मगज़ लिए हैं। आप ड्राई फ्रूट जो चाहें वो ले सकते हैं। अभी हमने पैन लिया है, उसमें हम सूजी को रोस्ट कर लेंगे। देखिए सूजी का पूरा कच्चापन निकाल लेंगे। इसको अच्छी तरीके से हमें लो फ्लेम पर चलाते हुए भून लेना है जब तक ये थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता। ये देखिए कलर चेंज हो गया है, ये इसको निकाल लेते हैं, ये भुन चुकी है। ठीक है, अब इसी फ्राई पैन में हम दोबारा से घी डालेंगे एक स्पून और इसमें डालेंगे हम एक इलायची। अगर आप साबुत इलायची नहीं डालना चाहते तो इसका पाउडर भी आप डाल सकते हैं। जब इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाए इलायची की, तब इसमें हम डाल देंगे शुगर। ये देखें शुगर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। देखिए, और इसमें तीन कप डालेंगे हम पानी, क्योंकि एक कप हमने सूजी ली है तो तीन कप हम इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि हमें ये हलवा थोड़ा सा पराठे के हिसाब से लूज़ ही रखना होता है। और एक पिंच फूड कलर डालेंगे। ये देखिए आपकी मर्ज़ी है, आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो रहने दें। अब इसको डालने के बाद अच्छी तरीके से हमें इसको चलाते हुए शक्कर मेल्ट होने तक पका लेना है। इसकी कोई चाशनी नहीं बनानी है। और इसमें जब उबाल आ जाए तो इसमें थोड़ी थोड़ी करके हमें सूजी इसके अंदर ऐड कर देनी है। ये देखिए सारी सूजी हमने इसमें डाल दी है और इसमें अब अच्छे से उबाल आने लगा है और इसको इसके अंदर हम डाल देंगे ये चारों मगज़ और टूटी फ्रूटी। ये देखिए डालने के बाद इसको हम दो तीन मिनट के लिए कवर करके हल्की, बिल्कुल हल्की आंच पर इसको पका लेंगे। ये देखिए हमारा हलवा तैयार हो चुका है। अब हम इसको एक साइड रख देते हैं। अब हमने ये देखिए आटा जो गूंद के रखा था उसकी हमने लोइयाँ बना ली हैं और इसमें से एक लोई हमने ली है इस तरीके से। आप चाहें तो इसको बेल भी सकते हैं।
और हम इसको हाथ से ही बढ़ा रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से। आप चाहें तो इसको रोलर से भी कर लें। अब इसको क्या करना है, हमें ऐसे ही नहीं डालना है, वरना ये फूल जाएगा। अब इसके अंदर हमें थोड़े थोड़े से कट के निशान लगा देना है और मोटा पतला आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बस नाइफ़ की मदद से हमने इसमें निशान लगा लिए हैं ताकि ये फूले नहीं और ये सिकने में एकदम कुरकुरा हो जाए। इसको हमें पराठे की तरह नहीं सेलना है, जैसे तलना है, इसको हमें पूरी की तरह तलना है। ये देखिए इसको हमने इसमें डाल दिया है और इसको दोनों तरफ़ से पलट कर हमें अच्छे से गोल्डन होने तक सेक लेना है। देखिए इस तरीके से ये कितना अच्छा दोनों तरफ़ से सिक गया है और एकदम से ये कुरकुरा और अंदर से सॉफ्ट हो गया है। बस इसी तरीके से ये Halwa Paratha बनाकर देखें, इंशाल्लाह आपको आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा और मेहमानों के आगे भी आप ये रख सकते हैं। इस तरीके से ये वीडियो बनाकर देखें, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ like करें, share करें और हमारे channel Kitchen with Rehana को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दुआओं में याद रखें। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।